सहारनपुर में गोवंशों के दुश्मनों के खिलाफ पुलिस द्वारा शुरू किए गए ऑपरेशन सेव काऊ का असर शातिर गोकशों के चेहरे पर साफ देखा जा रहा है। शायद यही वजह है कि पुलिस के खौफ से अब शातिर जो गौ तस्कर है, जो गोकशी घटनाओं में शामिल है, वो या तो थानों में सरेंडर कर रहे हैं या फिर थाने में जाकर हाजिरी लगा रहे हैं और फिर से गोकशी ना करने की कस्में भी उनके द्वारा खाई जा रही है। दरअसल पिछले कुछ दिनों पहले सहारनपुर के एसएसपी द्वारा एक ऑपरेशन शुरू किया गया था जिसका नाम था सेव काऊ, क्योंकि सहारनपुर में लगातार गोकशी की घटनाएं बढ़ती जा रही थी और इस घटनाओं पर लगाम लगाने के लिए पुलिस की तरफ से ये ऑपरेशन शुरू किया गया था जिसका नाम रखा गया था सेव काऊ। जिसके बाद पुलिस लगातार ऐसे शातिर गौ तस्करों की धरपकड़ में जुट गई थी जो कहीं ना कहीं गोकशी की घटनाओं में शामिल हुआ करते थे। पुलिस के इस ऑपरेशन में कई बार बदमाशों के साथ पुलिस का आमना सामना हुआ है, कई मुठभेड़ हुई है जिसमें पुलिस ने कई इनामी जो गौ तस्कर हैं उनके पाँव में गोली मारी है। इसके अलावा कई जो गोकशी की घटनाओं में जो अन्य वांछित जो अपराधी रहे हैं उनके खिलाफ भी पुलिस ने एक्शन लिया है, उनका भी एनकाउंटर जो है पुलिस की तरफ से किया गया है। पिछले पंद्रह दिन में बीस से ज़्यादा मुठभेड़ जो है वो सहारनपुर में देखने को मिली है और इन्हीं मुठभेड़ के डर से अब जो शातिर गोकश हैं वो थानों में जा जाकर पुलिस के सामने गुहार लगा रहे हैं कि साहब हमारा एनकाउंटर मत कीजिए, हमें गिरफ्तार कर लीजिए। ये बड़ी कार्रवाई सहारनपुर में पिछले कुछ दिनों से लगातार देखने को मिल रही है। इसके अलावा पुलिस अब इन शातिर गौ तस्करों की अवैध जो संपत्तियां हैं उनकी भी जांच कर रही है ताकि अवैध कार्य से जो धन अर्जित इन लोगों ने किया था उस संपत्ति को जो खरीदा था उन संपत्तियों को भी चिन्हित किया जाएगा और साथ ही उनको जब्त करने की कार्रवाई भी जो है वो की जाएगी। TV9UP के लिए सहारनपुर से विकास कपिल।